This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Hello traders, my name is Gaurav Pandey and welcome to Stocks Talks. So इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं NIFTY BANKNIFTY analysis और साथ में आपको मैं दूंगा एक swing trading के लिए बहुत अच्छा स्टॉक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम NIFTY bank को देखेंगे, उसके बाद मैं आज private bank plus PSU bank का भी analysis करूंगा और ये बताऊंगा कि कैसे ये वीक है या बुलिश है, और साथ में आपको अगली उसके बाद दूंगा NIFTY का analysis. तो हम NIFTY bank से शुरू करते हैं। NIFTY bank में अगर पहले सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम में चेक करूँ, डेली टाइम फ्रेम में मैं इसलिए चेक करता हूँ क्योंकि उसमें एक बड़ा सा मूव मिल जाता है, हमको बड़ा सा एक पिक्चर दिख जाता है कि NIFTY bank की अभी क्या पोजीशन चल रही है। तो NIFTY bank का एक अच्छी खासी ट्रेंड लाइन फॉलो कर रहा था, यहीं पर से हमको एक बुलिश मूव देखने को मिला, यहाँ से हमको अच्छा खासा बुलिश मूव देखने को मिला। और इंपॉर्टेंट जो अभी सपोर्ट या रेजिस्टेंस का काम करने वाला था वो था ये वाला लेवल। ये वाला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करता है ये लेवल, लेकिन इसका बहुत अच्छा ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट हो चुका है और NIFTY bank अभी मेरे को बिल्कुल अच्छा खासा बुलिश लग रहा है। फर्स्ट TARGET में NIFTY bank का इस वीक ये वाला लेके चल सकता हूँ। ये वाला TARGET मेरे को लगता है आराम से 38,366 का हमको देखने को मिल जाएगा। शायद ही मंडे या ट्यूसडे में ही हमको TARGET देखने को मिल जाए, वो तो मैं आपको आगे analysis में बताऊंगा कि कौन सा हमको TARGET देखने को मिलने वाला है। तो हम पहले चलते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम में। 15 मिनट टाइम फ्रेम में आपको TARGETS दूंगा इंट्राडे में जो आप बाय कर सकते हो। तो 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर हम देखेंगे तो मेरे को एक इंपॉर्टेंस पर ट्रेंड लाइन से दिख रही है, ये वाली ट्रेंड लाइन। ये ट्रेंड लाइन अच्छा काम कर सकती है हमारा मंडे को और बहुत इंपॉर्टेंट ही ट्रेंड लाइन है। और वही अगर मैं अपर साइड में देखूँ तो मेरे को इसमें कोई ट्रेंड लाइन नजर नहीं आ रही है, लेकिन आपको अपर साइड के लिए अगर बुलिश मूव चाहिए तो banknifty को ये वाला लेवल जो है ये क्रॉस करना पड़ेगा। ये वाला लेवल का अगर ब्रेकआउट banknifty कर देता है तो हमको अच्छा लेवल देखने को मिल जाएगा banknifty अपसाइड का TARGET. पहला TARGET हम आराम से banknifty में ये वाला लेवल ले सकते हैं, ये वाला लेवल हम पहला TARGET ले सकते हैं banknifty में। और सेकंड TARGET ये ब्लैक वाला जो इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस में आपको डेली में मार्क करके दिया था 38,366 का, वो बहुत अच्छा TARGET रह सकता है banknifty के लिए। अब मैं बताता हूँ, अगर banknifty थोड़ा सा गैप अप इसके ऊपर यहाँ कहीं गैप अप खुलता है या फ्लैट भी खुलता है तो वेट करेंगे इसका ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट। रिटेस्ट का वेट करेंगे हम 743 से लेके हमको TARGET मिलेगा 92 तक। मतलब इसका मतलब हमको आराम से 350 या से 400 पॉइंट्स आराम से देखने को मिल सकता है पहले TARGET में ही। और वहीं से अगर इसका अच्छी से ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट हो जाता है तो हम आराम से सेकंड TARGET ले सकते हैं। ये वाला बहुत ईजी TARGETS हमारे अपसाइड को मिल सकते हैं मंडे को देखने के लिए। और वही अगर मैं डाउन साइड की बात करूँ तो डाउन साइड के लिए उसको अगर फ्लैट एक थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है तो इस सपोर्ट का प्लस इस ट्रेंड ट्रेंड लाइन का बहुत अच्छा ब्रेकडाउन प्लस रिटेस्ट होना चाहिए। इस अगर ब्रेकडाउन प्लस रिटेस्ट हो जाता है तो पहला TARGET हमको बहुत ईजी ये वाला मिल जाएगा। ये वाला TARGET जैसे ही ब्रेकडाउन प्लस रिटेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और सेकंड TARGET रहेगा हमारा ये वाला लेवल। ये वाला लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, ये मैंने आपको डेली के चार्ट में मार्क करके दिया था। तो आप सोच सकते हो डेली के जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस बनते हैं वो कितने स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट ये सपोर्ट है, तो बहुत ईजी से हमको TARGET देखने को मिल रहे हैं banknifty. banknifty जैसे मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, अगर गैप अप खुलता है या फ्लैट खुल जाता है तो हम वेट करेंगे रिटेस्ट का। इस लेवल के इस लेवल का रिटेस्ट होते ही हम पहला TARGET ये वाला लेंगे, सेकंड TARGET हम लेंगे ये वाला। और वही ब्रेकडाउन अगर हो जाता है, ब्रेकडाउन के बाद हम रिटेस्ट का वेट करेंगे ट्रेंड लाइन प्लस सपोर्ट का। उसके बाद पहला TARGET हमारा रहेगा 37,400 थर्टी नाइन का सेकंड TARGET हमारा रहेगा ये वाला। बहुत ईजी TARGETS हमको banknifty में देख को, देखने को मिलेंगे। हम एक बार नजर दौड़ा लेते हैं अपने Nifty private banks plus PSU banks पर। तो दोबारा मैं चलता हूँ अगर इसको वीकली टाइम फ्रेम में, क्योंकि इसको मैं फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में analysis नहीं करने वाला हूँ। इसको मैं सिर्फ डेली में देखूंगा, बड़ा बड़ा सा पिक्चर दिखाऊंगा आपको कि हाँ भी Nifty प्राइवेट bank आपको कैसा दिख रहा है। तो Nifty प्राइवेट bank को अगर हम देखेंगे अपने डेली टाइम फ्रेम में, तो डेली टाइम फ्रेम में bank Nifty private bank bank ने बहुत अच्छी एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर दिया है। बहुत स्ट्रॉन्ग मारूबुजू कैंडल के साथ ब्रेकआउट हुआ है और वही मैं इसका वेट कर रहा था कि कब हमको ये वाला जो लेवल है, ये लेवल आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट लेवल है। ये वाला मैं आपको बिल्कुल इसको राइट एक्सटेंड करता हूँ एक बार ट्रेंड लाइन सपोर्ट को, तो ये वाला देखिए कितना इंपॉर्टेंट लेवल है और इस लेवल का हमको ब्रेकआउट और प्लस रिटेस्ट देखने को मिल चुका है। इसका मतलब हमको अच्छा खासा एक प्राइवेट bank का व्यू मिल रहा है कि हाँ प्राइवेट bank अभी मेरे को थोड़ा बुलिश लग रहा है। तो हम फटाफट अभी एक बार पीएसयू बैंक्स को भी देख लेते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट मैं आपको इस वीडियो में नहीं करूँगा। तो पीएसयू बैंक्स को अगर हम देखें तो पीएसयू बैंक्स में आपको देखने को मिलेगा कि एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा था। बहुत इंपॉर्टेंट ये ट्रेंड लाइन थी लोअर वाली। ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिला, यहाँ पर हमको सपोर्ट देखने को मिला, इतना अच्छा मूव आया, ऑल टाइम हाई तक पीएसयू बैंक्स गए। उसके बाद हमको दोबारा एक अच्छा डाउनफॉल देखने को मिला है। उसका देखिए कितना इंपॉर्टेंट अच्छे से इसने इस रीजन का सपोर्ट लिया है और ब्रेकआउट नहीं, ब्रेकडाउन नहीं हुआ है। उसके बाद हमने देखा अच्छा खासा अपमूव आया, उसका ब्रेकआउट होते ही हमको रिटेस्ट देखने को मिल चुका है। बहुत ईजी TARGET मेरे को पीएसयू बैंक्स में लगता है ये वाला, ये वाला हमको TARGET देखने को मिल जाएगा। और PSU banks plus private bank मुझे अभी अच्छी बुलिश कंडीशन में लग रहे हैं, इसका मतलब हम banknifty में अपसाइड की अच्छी ट्रेड्स ले सकते हैं। तो वापस हम चलते हैं अपने NIFTY का analysis करते हैं। NIFTY के analysis से पहले आपको मैं अपनी पिछली analysis का शो करना चाहता हूँ कि मैंने क्या कहा था। पिछली analysis आप एक बार एक बार देख लेना कि मेरी analysis कैसा वर्क करती है, उसके लिए आपको एक अच्छा ओवरऑल पिक्चर मिल जाएगा। अगर आपने पिछली मेरी analysis देखी होगी तो मैंने आपको कहा था banknifty में तो गैप फिल हो चुका है, लेकिन NIFTY में गैप फिल नहीं हुआ है। तो मैंने पहले ही कह दिया था आपको, जैसे ही अगर इसका गैप अप खुल जाता है थोड़ा सा भी इस रेजिस्टेंस के ऊपर, तो हमको आराम से गैप फिलिंग देखने को मिलेगी। हमको जैसे ही गैप फिलिंग देखने को मिली, गैप फिलिंग का मैंने आपको बताया है एक तरीका होता है, मैं गैप फिलिंग के ऊपर की जो बेस कैंडल होती है उसको इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करती है। तो ये वाले एरिया में मैंने आपको अपना रेजिस्टेंस एरिया बता दिया था। जैसे ही यहाँ पर से मेरे को एक इवनिंग स्टार कैंडल मिली फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, मैं वहाँ से बेरिश एंटर हो चुका था। स्टॉप लॉस मेरा और आज के उस दिन के हाई के ऊपर था और उसके बाद मैंने आराम से इतना बड़ा TARGET बुक किया था। मैं आपको बताया था कितने पॉइंट्स का है ये, कम से कम मैंने 98 टू 100 पॉइंट्स का TARGET बुक किया था NIFTY में। देखिए कितना बड़ा मूव होता है NIFTY के लिए, 100 पॉइंट्स बहुत बड़ा मूव होता है। कम से कम वन रेशियो थ्री के आसपास की मेरी ट्रेड बैठी थी ये, और देखिए कितना प्रॉपर मेरी analysis गई थी। तो अब हम वापस चलते हैं अपने डेली टाइम फ्रेम में और मैं आपको कल की analysis शो करता हूँ। तो डेली टाइम फ्रेम में अगर हम NIFTY को एक बार देखेंगे तो NIFTY ने भी एक अच्छी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट कर दिया है। ये देखिए, ये मेरी एक अच्छी ट्रेंड लाइन बन रही थी NIFTY में और इस ट्रेंड लाइन का बहुत अच्छा ब्रेकआउट हो चुका है। अब अगर हम ध्यान से देखेंगे तो NIFTY में भी मेरे को एक इंपॉर्टेंट लेवल दिख रहा है, जिस ये रहा लेवल, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है NIFTY के लिए और बहुत अच्छा देखिए इस लेवल का भी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमको दिखेगा कि एक ब्रेकआउट हो चुका है प्लस रीटेस्ट हो चुका है और एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। डोजी मतलब ना यहाँ से मेरे को बियरिश लग रहा है, बायर सेलर्स दोनों कंफ्यूज है किस तरीके हमको मूव हो सकता है, कहीं को भी हमको एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन जो ये वाला रीज़न है मैं इसको आपको मार्क करके देता हूँ अच्छे से ब्लैक करके, बिल्कुल जहाँ से हमको पॉइंट्स दिख जाए। ये वाला रीजन 17,650 का अच्छा काम करेगा हमारा सपोर्ट का। और वहीं रेजिस्टेंस की बात करें तो ये वाला अगर आप ध्यान से रीजन को देखोगे तो आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस दिखेगा। यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर फिर से हमको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस देखने को मिला है डोजी कैंडल के साथ इतना डाउन हमको डाउनफॉल देखने को मिला है। तो बहुत अच्छा ये भी अभी सपोर्ट का काम कर सकता है। और ऊपर वाला जो 18,132 का है वो हमारा काम करने वाला है रेजिस्टेंस का। तो डेली टाइम फ्रेम अगर देखा जाए तो मेरे को NIFTY इस वीक बुलिश लग रहा है। और वहीं अब मैं चलता हूँ आपको 15 मिनट टाइम फ्रेम में लेके चलता हूँ। 15 मिनट टाइम फ्रेम आपको मैं ये बताऊंगा कि मेरा इंट्राडे के लिए कैसा मूव रहने वाला है। तो मैं इसको पूरा पहले क्लियर कर देता हूँ। तो अगर वही आप देखेंगे तो ये वाला जो लेवल है मेरा, मैं आपको एक बार मार्क करके बिल्कुल ट्रेंड लाइन के साथ देता हूँ। ये वाला लेवल, ये लेवल मेरा अच्छा काम करने वाला है हमारा सपोर्ट का। ये ट्रेंड लाइन बहुत अच्छा काम करेगी। और 17,650 का जो लेवल है ये भी एक अच्छा लेवल है हमारा, जो हमारा काम करेगा, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट का। और पहला TARGET मैं यही लेने वाला हूँ। और वहीं अगर मैं अपर साइड के TARGET की बात करूँ तो ये वाला जो हमारा लेवल है ये एक अच्छी ट्रेंड लाइन का काम कर सकता है, ट्रेंड लाइन अच्छा। अगर अब हम देखते हैं हमारे टारगेट्स क्या आ सकते हैं तो पहला TARGET तो मैं ये वाला लेने वाला हूँ कल को, और सेकंड TARGET मैं इसमें 18,132 की सोच सकता हूँ, लेकिन थोड़ा सा मेरे को इसमें बड़ा TARGET देखने को मिल जाएगा तो मेरे को नेक्स्ट रेजिस्टेंस में ढूंढना पड़ेगा कि नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस से काम क्या कर सकता है। तो ये वाला मेरे को लग रहा है एक अच्छा रेजिस्टेंस का वर्क कर सकता है, तो हम एक बार इसको ये वाला लेवल का हम सेकंड TARGET ले सकते हैं। 18,000 के आसपास का हमारा 200 पॉइंट्स का NIFTY मूव अच्छा देखने को मिल सकता है। तो अब हम देखते हैं हमको ट्रेड कैसे लेनी है। बहुत ईजी तरीके से आपको ट्रेड लेना बताऊंगा। जैसे ही अब ध्यान दीजिए, अगर ये फ्लैट खुल जाती है तो हम वेट करेंगे ब्रेकआउट का या ब्रेकडाउन का, और अगर थोड़ी सी हमको गैप अप देखने को मिल जाती है तो वेट करेंगे रीटेस्ट का। रीटेस्ट के बाद पहला TARGET हमारा रहने वाला है बहुत ईजी, ये वाला लेवल 17,936 का पहला TARGET रहेगा। इसका ब्रेकआउट होते ही हमारा TARGET आ जाएगा 18,000 का। बहुत ईजी सा अपसाइड अपसाइड मूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है। बहुत ईजी सेटअप मैंने आपको दे दिया है। देखिए कोई भी ट्रेड इसमें कर सकता है अगर आप हल्का सा प्राइस एक्शन जानते हो, ट्रेड करना आपको जानते हो, अच्छी साइकोलॉजी है आपकी, तो इसकी वीडियो को देख के आप आराम से ट्रेड कर सकते हैं। मैं इतने ईजी सेटअप देता हूँ आपको। ये देखिए जैसे ही सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन हुआ है, ब्रेकआउट अगर इसका होगा, रीटेस्ट होगा, तो हम आराम से ट्रेड ले सकते हैं। ये वाला TARGET, सेकंड TARGET हम ले सकते हैं ये वाला। और वहीं अगर मैं बियरिश साइड की बात करूँ, बियरिश साइड में अगर मैं बात करूँ तो मेरे को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिख रहा है इस वाले लेवल पर। ये लेवल हमारा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है, इसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा कल ट्रेड करने से पहले। और वहीं अगर इसका ब्रेकडाउन पर सी टेस्ट होता है तो पहला TARGET हमारा बहुत ईजी रहने वाला है 17,730 का, और सेकंड TARGET हमारा रहने वाला है 17,650 का। 17,650 के बाद आपको बेरिश साइड की ट्रेड नहीं लेनी है क्योंकि मैंने आपको बताया है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है NIFTY के लिए। तो ये वाला हमारा सेकंड TARGET रहने वाला है। और NIFTY भी मैंने जैसे क्या कहा है आपको, banknifty अच्छा खासा बुलिश है, रिलायंस से मुझे अच्छा खासा बुलिश था क्योंकि मैंने सब बुलिश ट्रेड दे रखी है अपने प्रीमियम चैनल में व्हाट्सएप वाले, जो कि फ्री है एंट्री है उसमें, तो आप उसमें लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक उस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना और उसमें ऐड हो जाना। WhatsApp Group में बिल्कुल फ्री है, मैं उसमें आपकी क्वेरीज बिल्कुल रोज़ क्लियर करते रहता हूँ। तो NIFTY का व्यू भी मैंने अभी बुलिश दे रखा है आपको, banknifty का व्यू भी मेरा अभी इस वीक के लिए बुलिश है और इंट्राडे में आपको मैंने टारगेट्स और लेवल्स दे दिए हैं। तो अब मैं चलता हूँ जो आपको मैं देने वाला था एक स्विंग के लिए स्टॉक। तो स्विंग के लिए बहुत अच्छा है, मैं आपको एक स्टॉक देने वाला हूँ, अगर आप उसमें ट्रेड करना चाहते हो तो आप उसमें कर सकते हो। अब हम चलते हैं उसी स्टॉक की तरफ। तो स्टॉक का नाम जो है वो है इंडस टावर्स। इंडस टावर्स एक बहुत अच्छे अपनी अपने स्विंग के लेवल पे है, मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ ये वाला स्टॉक एक बार। तो मैंने स्टॉक पूरा मार्क करके रखा है कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो और मैं सीधे आपको एक्सप्लेनेशन दे सकूँ। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस बहुत अच्छे एक नैरो रेंज में कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ये वाला स्टॉक। इंडस टावर से इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन और इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस के ब्रेकआउट के वर्ड्स पे है। तो देखिए जैसे ही इस लेवल का आपको ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट देखने को मिल जाता है, आपको पता है कि मैं रिटेस्ट ट्रेडर हूँ, मैं प्रेफर करता हूँ रिटेस्ट पर एंट्री करना, और अगर बहुत बड़ी कैंडल के साथ अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो मैं वेट करता हूँ कंसोलिडेशन का। इस पर मैंने आपको वीडियो एक अलग से सेपरेट यूट्यूब पर बना रखी है, आप उसको देख सकते हैं, मैं उसका लिंक आपको लास्ट में आई बटन में मिल जाएगा। और अगर स्टॉक की बात करें तो स्टॉक एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन के और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस से अभी रेजिस्टेंस ले रहा है, और जैसे ही इसका ब्रेकआउट हमको इस वीक शायद देखने को मिल जाए, डेली टाइम फ्रेम में कैंडल है तो शायद हमको मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे में ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट देखने को मिल जाएगा। अगर इसका ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट हो जाता है अच्छे वॉल्यूम्स के साथ तो आप इसमें आराम से ट्रेड ले सकते हो। Two hundred and sixty five to two hundred and seventy के आसपास आप इसमें एंट्री कर सकते हो। स्टॉप लॉस मैंने अभी थोड़ा सा 255 का लगाया, वो मैंने इसलिए लगाया, आपको इसका रीज़न बताता हूँ। ये वाला अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है तो अगर मान लीजिए अगर हमारा स्टॉक खुलता है, यहाँ पर से रिटेस्ट होता है और रिटेस्ट होते ही हमारे एंट्री लेते ही ये नीचे चले जाता है, तो हम इसमें वेट करेंगे, ये वाला लेवल स्टॉप लॉस रखेंगे। लेकिन जैसे ही अगर ये रिटेस्ट कर लेगा, रिटेस्ट अगर ये कर लेगा और थोड़ा इसमें अपसाइड हमको बुलिश कैंडल देखने को मिल जाएगी, तो इसमें अपना स्टॉप लॉस कर दूंगा इस लेवल में, बहुत ज़्यादा छोटा स्टॉप लॉस मैं कर दूंगा। आप वीडियो को ध्यान से देखना, मैं कैसे आपको बता रहा हूँ कि स्टॉप लॉस मैं शुरू से ही इसमें ट्रेल करने वाला हूँ, क्यों करने वाला हूँ उसका रीजन भी आपको मैं बताऊंगा। ओके, एक इंपॉर्टेंट जो भी रेसिस्टेंस है, अगर प्राइस इसके ऊपर चले जाता है तो अब ये उसके बाद करेगा इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम, और इतना इंपॉर्टेंट सपोर्ट है तो जरूरी नहीं हम इतना बड़ा स्टॉप लॉस लेके चले। मैं अपना स्टॉप लॉस भी छोटा करके कर दूंगा अपना ये वाला लेवल, ये वाला लेवल मतलब टू पॉइंट टू से थ्री परसेंट का मेरा बहुत छोटा स्टॉप लॉस रहने वाला है। 2.3% के कम से कम उसका मेरी ट्रेड बन जाएगी वन रेशियो एट के रिस्क रिवॉर्ड के साथ। तो अभी मेरी ट्रेड चल रही है वन रेशियो फोर के रिस्क रिवॉर्ड के साथ और बहुत अच्छी मेरी ट्रेड बन जाएगी अगर मैं इसमें ऐसे करके एंट्री और स्टॉप लॉस छोटा कर लेता हूँ तो। वहीं हम टू हंड्रेड ई एम ए को देखेंगे तो टू हंड्रेड ई एम ए भी बहुत अच्छा ई एम ए होता है, मेरे को बहुत अच्छा ये इंडिकेटर लगता है अपना अगर मैं स्विंग ट्रेड करता हूँ तो। टू हंड्रेड ई एम ए का भी मेरे को सपोर्ट मिलेगा स्टॉप लॉस से पहले, तो टू हंड्रेड ई एम ए का भी सपोर्ट है, इसका मतलब स्टॉप लॉस जाने के चांसेस थोड़ी सी कम हो जाती हैं।
और वहीं देखें हम अच्छा खासा हमको स्टॉक दिख रहा है। देखिए इसमें इतना कुछ बड़ा प्राइस एक्शन और इतना कुछ हार्ड प्राइस एक्शन मैं नहीं बता रहा हूँ, सिंपल कंसोलिडेशन हो रहा है एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के पैटर्न में। इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है और इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है, इसका ब्रेकआउट प्लस रिटेस्ट पर एंट्री कर सकते हो आप। पूरा ये मैंने आपको लिख के दे रखा है कि यहाँ पर हमको कैसे एंट्री करनी कि आपको याद रहे और आप इसका स्क्रीनशॉट या फोटो खींच सकते हो। तो जैसे ही प्राइस एक्शन हमको सपोर्ट करता है, अच्छे वॉल्यूम्स के साथ हमको ब्रेकआउट देखने को मिलता है प्लस रीटेस्ट हो जाता है, तो हम आराम से वो कर सकते हैं इसमें एंट्री। और जैसे ही एंट्री करेंगे तो हम अगर थोड़ी हमको बुलिश कैंडल देखने को मिल जाएगी एंट्री करने के बाद, तो हम स्टॉप लॉस ट्रेल कर लेंगे बहुत छोटा है। इस जो इंपॉर्टेंट अभी रेजिस्टेंस का काम कर रहा है वो हमारा करेगा फिर सपोर्ट का काम। उस सपोर्ट से कम से कम दो से तीन पॉइंट्स नीचे आप स्टॉप लॉस रख के आराम से ट्रेड ले सकते हो। बहुत अच्छी बहुत अच्छी ट्रेड बैठने वाली है हमारी इंडस टावर्स में और बहुत अच्छे लेवल पर मुझे अभी लग रहा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मैंने वीडियो को लाइक कर देना। इसमें मैंने आपको अच्छे से बता दिया NIFTY BANKNIFTY analysis, साथ में पीएसयू प्लस प्राइवेट बैंक्स का analysis बता दिया है और साथ में आपको एक swing trading के लिए बहुत अच्छा स्टॉक दे दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स में मुझे बताना वीडियो से रिगार्डिंग क्या प्रॉब्लम है, और मेरे Instagram प्लस Telegram पेज को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें क्योंकि उसमें मैं इंट्राडे प्लस swing trading के साथ शेयर करता रहता हूँ। और मेरे WhatsApp Group को भी जरूर ज्वाइन कर लेना क्योंकि उसमें मैं आपकी रेगुलर क्वेरीज सॉल्व करता रहता हूँ। So thank you for watching.